सुंदर साथ की जय। सुंदर साथ जी, आज डे 58, अट्ठावनवा दिन, श्री सिंधी मंथन, शाकुंडल सखी परम धाम का द्वार खोल कर घर चलने के लिए उतावली है। शाकुंडल कौन? छत्रसाल जी। सुंदर साथ जी, ये देखिए घर है तो घर के ऊपर घर बनाया है, और ये देखिए सुंदर साथ की इतनी सुंदर सेवा कि मैं क्या बताऊं, वारी वारी जाऊं इन सेवाओं पर। आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। शाकुंडल सखी घर चलने के लिए उतावली है, तो सुंदर साथ जी हम सखियों को घर चलने के लिए कितना उतावलापन होना चाहिए। जो जो पहचान की ओर अग्रसर होता जाएगा वो उतावलापन उसका बढ़ता जाएगा। व्याकुलता जो धनी के अंदर है ना, वो व्याकुलता हमारे अंदर भी बढ़ती जाएगी कि पिया कब वो पल आएगा जब हम भी आपके साथ अखंड आनंद में मस्त होंगे। क्योंकि यहाँ तो फिर फिर माया के कामों में जाना पड़ता है, फिर थोड़ा सा तो इंस्ट्रूमेंट की तरह तो हिलाने ही पड़ते हैं। हमारा अखंड आनंद तो पन्ना जी की तरहटी में है इस समय, वहां पे हमारा फोकस होना चाहिए कि पिया इस मानव जन्म के बाद अब मैंने कहीं नहीं जाना, अब तेरे चरणों में तेरे हृदय में समाना है पिया जी। आइए चलते हैं स्वामी जी के, श्री राजन स्वामी जी के द्वारा हाथ उनके जरूर चले हैं, पर पिया जी के द्वारा करवाए गए इन टीका की ओर अति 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 सुंदर शब्दों में आइए मंथन करते हैं श्री सिंधी Waani का। उन्हीं दो सखियों के बारे में ही बात हो रही है, सिरदार सखियां शाकुंडल और शाकुमार। हिनी में जे बे चयूं, बे मतलब दो सखियां जो हैं इनके बारे में ही सारी बात हो रही है। कहते हैं सदगुरु धनी सुंदर बाई सिरदार, सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी श्यामा जी ने इनमें से जिन दो सखियों के बारे में मुझे कहा था, क्या कहा था उनके बारे में? सिरदार सखियां छठे दिन में ये रहेंगी, से पण थेऊ निद्र में। आपने देखा सुंदर साथ जी, अभी अभी ये बोलते हुए ख्याल आया कि पहले दिन से दूसरा दिन जुड़ा हुआ था। पहला दिन यानी ब्रज, ब्रज से रास जुड़ी हुई थी। जहां जहां सखियां और पिया जी आए हैं ना, हम जहां भी आए हैं, Rajji श्यामा जी और सखियां, वो दिन की भूमिका पहले तैयार हो जाती है अगले दिन की। ऐसा नहीं अचानक से स्टार्ट होता है। ब्रज में रास की भूमिका विरहा के दिनों में तैयार कर दी थी उन्होंने कि वियोग दिया है क्योंकि आनंद देना है। वही सारे पात्र उनको ले गए, पात्र यानी हम सुंदर साथ, उनको ले गए अखंड योग माया में।
प्रथम दिन से द्वितीय दिन, दूसरा दिन जुड़ा हुआ था। ब्रज से महारास की भूमिका ब्रज में तैयार करके लेकर गए हैं महारास में। अब तीसरे दिन तो हम आई ही नहीं थी, वो तो Mohammad साहब थे, अक्षर की आत्म थी, जोश था, तो वो तो जुड़ा होगा भी नहीं, उनमें कोई जुड़ाव नहीं रहा। तीसरे का चौथे दिन से नहीं रहा। हाँ, वो पूरा Kuran में संदेश देकर गए, पर Rajji श्यामा जी हम सखियां उनमें नहीं आए। अब चौथा दिन, चौथे दिन में हम आए, चौथे के बाद पांचवा उससे जुड़ा हुआ है। चौथे दिन में ही पांचवें की भूमिका तैयार हो गई। मिहिराज ठाकुर जी को Prannath जी बनने के लिए तैयारी उनकी शुरू हो गई। चौथे दिन में ही देवचंद्र जी से मिल जाते हैं वो, ऐसे नहीं अचानक से पांचवा दिन स्टार्ट हो जाता है। चौथे में ही, चौथे दिन के part, as a part of fourth day Mihiraj Thakur ji Devchandra ji से मिल जाते हैं। कितना सुंदर है ये। और उसके बाद पांचवें दिन से छठा कैसे जुड़ा हुआ है, पांचवें में ही छत्रसाल जी Prannath जी को मिल जाते हैं। भूमिका छठे दिन की तैयार हो जाती है। यही बताया जा रहा है कि ये जो दो सखियां छठे दिन में सिरदार सखियां जो कि पांचवें दिन में ही Prannath जी के सानिध्य में आ गई, तैयारी करवा दी उन्होंने छठे दिन की। आज भी Prannath जी के ही धाम हृदय से ये पूरी लीला चल रही है सुंदर साथ जी। तो छठा दिन स्टार्ट करने वाली शोभा जो मिली शाकुंडल सखी, और अंत करने की शोभा मिलेगी शाकुमार सखी, लास्ट बैच जिनको मिलेगा। Hopefully we are the last batch, hopefully. तो हमारे सतगुरु को फिर वो शोभा मिलेगी अगर हम लास्ट बैच हैं तो। सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी ने इनमें से जिन दो सखियों शाकुंडल और शाकुमार को प्रमुख बताया था, सुंदरबाई ने सिरदार बताया था, से पण थेऊ निद्र में, कहते वो नी, नींद में इतनी मगन हो गई है, नींद क्या ये खेल, ये नींद रूपी खेल में, इस खेल की नींद में ऐसी मगन हो गई, तिन्नी सुध न सार, उनको कोई सुध नहीं, बेसुध हो गई हैं, घर की कोई पहचान नहीं, घर की कोई सुधि नहीं है उनको, इन दो सखियों को जिनके बारे में मुझे इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे और मैं उनको ढूंढ रही हूँ। तिन्नी बी में हिकड़ी, कहते उन दोनों में से हिक तो मुझे मिल गई, हिकड़ी तो मिल गई है। अरे वाह, कितने सुंदर इसमें छत्रसाल जी कितने प्यारे, इस शब्द में उनका मुखार बिंद कितना प्यारा लग रहा है। मेरी शाकुंडल सखी का मुखार बिंद इस हिकड़ी में कितना सुंदर लग रहा है। कहते तिन्नी बी में, दो में हिक तो मुझे मिल गई है, हिकड़ी मुझे मिल गई, अच्छी गड़ई मुंह। कहते हैं आकर वो मुझे मिली है, स्वयं आकर मुझे मिली है। मोहरे मैंने उसको दी थी और खुद आई है मेरे पास चल के, संदेशा पाकर हिकड़ी आ गई है मेरे पास। इतने मीठे शब्द हैं सुंदर साथ जी, एक शब्द में खो जाएं तो उसमें से निकलने का दिल ना करे। कोई ऐसे ही थोड़ी है ये हल्के से शब्दातीत को समा के बैठे हैं अपने अंदर ये शब्द। वो जो शब्दातीत है जिसको शब्दों में लाना अलाउड नहीं है, यहाँ के शब्दों में वो शब्दातीत इस बार आके इन शब्दों में छुप गया है। तो सोचो कितनी भारी गरिमा है इन प्यारे प्यारे शब्दों की, इन मात्राओं की, इन बिंदुओं की, इन रिक्त स्थान की, इन फिल, ये ब्लैंक्स जो है ना, ये फिल करते हैं Rajji. हृदय में जब उनका प्रकाश हो जाता है तो ये जो ब्लैंक्स है ना, ये भी फिल हो जाते हैं, ये जगह भी खाली नहीं रहती सुंदर साथ जी। पूरा पूर सागर जब अंदर आता है तो सोचिए समुद्र में कभी कोई जगह खाली हुआ करती है? सागर में एक जगह ऐसी नहीं होती जिसमें जल ना हो। तो ये पूरी वाणी में यहाँ भी पिया समाये हुए हैं सुंदर साथ जी, ये खाली नहीं है, मेरे धनी समाये हुए हैं। ये सागर में भी एक खाली जगह जो दिख खाली रही है क्योंकि हम देख नहीं पा रहे, पर उसका जल, प्रेम का जल इसको भी भिगोए हुए है। ये वाणी से दूर ना रहिएगा। मैंने बहुत गलतियां की हैं सुंदर साथ जी, बहुत वर्षों तक इस ब्रह्म वाणी को बहुत लाइटली लिया हुआ था। चार चौपाइयां पढ़ के भी पिया पे एहसान किया करती थी कि आज मैंने पढ़ ली है धनी, बहुत बड़ा काम कर दिया मैंने आज। आप ना कीजिएगा, ब्रह्मवाणी से धनी का स्वरूप जान के प्यार कीजिएगा। देखिए आगे से ये कितना प्रेम देती है। हम तभी कर सकते हैं जब उधर से आता है, क्योंकि हमने तो शून्य से शुरू किया है। वो सप्लाई करते हैं तो आता है। सुंदर साथ जी, इस ब्रह्मवाणी पे प्रेम भी नहीं आ सकता उनके बिना, उनकी मेहर के बिना। एक किताब एक कविता की तरह भी पढ़ जाया करते हैं, क्योंकि उनकी मेहर बहुत जरूरी है। तिन्नी बी में हिकड़ी अच्छी गड़ई मुंह मुझे मिल गई है आके। जे हाल आए इन जो, कहते हैं इनका जो हाल है ना, से जाने थो सब तुम। इनकी अवस्था, इनका हाल, इनकी जो हालत यहाँ इस खेल में हो रही है ना, वो तुमसे बेहतर कौन जान सकता है पिया, तू जानता है सारा। मेरे पास भी तू नहीं भेजा है, ये भी मुझे पता है सारा, मैं नहीं ला सकती किसी को। क्या कहा था, बुलाए ले आओ तुम रूह अल्लाह जो रूहें मेरी आशिक। क्या कहना उनको, कहियो कहलाया, उनको ये जाकर कहना हक ने कहा है।
इनको लाता भी तू है। सारे सुंदर साथ इतने साल से सुंदर साथ जी जूम पे ही जुड़े हैं हम, कौन ला सकता है ये? तू ला सकता है, सब तू। हर एक को खींच खींच कर पिया लाते हैं। कौन होता है इतने साल से इतने घंटे बैठने वाला, बिठाने वाला? सब तू। नचाने वाला तू, तड़पाने वाला तू, चलाने वाला तू, सब तू ही तू। जिस दिन ये तू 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 ही तू नहीं आ जाता ना, जिस दिन, जब तक ये नहीं आ जाता, जब तक ये मैं बनी हुई है ना, तब तक पिया को अंदर, अपने अंदर कहीं गहरे में फील कर पाना, अपने अंदर है। कितना, कितनी विडंबना है ये सुंदर साथ जी। हमारे अंदर कोई प्राणी भी जन्म लेने वाला हो ना, हम गर्भ में माता के हो ना, कोई जीव आया है, गर्भ में आया है, उसकी जिस महीने में उसकी हार्ट बीट फील होनी चाहिए ना हो ना, डॉक्टर के पास भाग जाते हैं, क्यों नहीं हो रहा ये, मेरे धनी तो इतने साल से महसूस नहीं हो रहे हमें, हम कभी नहीं गए, कभी पूछा है पिया से? वही डॉक्टर है हमारे, कि तू मुझे क्यों नहीं फील होता, मेरे ही अंदर बैठा है, मुझे क्यों नहीं दिखता? कभी दर्द हुआ है अंदर सुंदर साथ जी? यहाँ के, यहाँ एक बच्चा होने वाला है, उसके लिए इतना दर्द है माँ को कि अरे इस समय पे इसकी ये एक्टिविटी गर्भ में क्यों नहीं हो रही, मुझे हार्ट बीट क्यों नहीं दिख रही, क्यों नहीं सुनाई दे रही। उसके लिए हम कितना भागते हैं, क्योंकि मोह है, उसी को प्रेम समझे बैठे हैं। मेरे दिल में बैठे हो, मेरी आत्मा के दिल से कितने सौ शताब्दियां हो गई सुंदर साथ जी, साढ़े चार सौ साल हो गए, चार शताब्दियां, फोर एंड हाफ सेंचुरीज बीत गई, मेरी आत्मा के हृदय से एक पल भी वो अलग नहीं हुआ। कभी पूछा है उनसे, तुम्हारी हार्ट बीट मुझे फील क्यों नहीं होती धनी जी? तेरे दिल में मैं धड़कती हूँ और मुझे सुनता नहीं है, मेरे ही अंदर बैठे हो पर मैं तुमको सुन नहीं पाती, मैं तुम्हारे दिल की आवाज को, तुम्हारे दिल की धड़कन को मैं नहीं सुन पाती। क्यों दर्द नहीं होता ये? वाणी को पढ़ेंगे, वाणी से जुड़ेंगे, वाणी से प्रेम करेंगे, धनी का प्रेम अपने अं-, अंदर आएगा, दर्द होगा सुंदर साथ जी, उसी को विरहा कहते हैं। जिस दिन ये दर्द होना शुरू हो जाता है ना, फिर वो रुकता नहीं है, वो बहुत मीठा होता है, वो भी प्यारा लगता है, लगता है ये स्टेज ही खत्म ना हो, इतना सुंदर प्रोसेस है ये।
विरह का प्रोसेस भी बहुत सुंदर, इससे मीठी चीज ही नहीं है। परम धाम में नहीं है सुंदर साथ जी, विरहा का सागर नहीं है वहां, यहाँ मिलता है विरहा, यहाँ के स्टेजेस के हिसाब से विरहा है, वहां नहीं मिलता था, इसीलिए तो यहाँ लेकर आए हैं। हम उसी का आनंद ना लें। दर्द होना चाहिए, सारा दिन माया में लगे रहते, ये दर्द होना चाहिए कि पिया इतने पल आज फिर चले गए, मुझे तेरी हार्ट बीट क्यों नहीं सुनी आज। मेरे ही अंदर विराजमान, मेरी आत्मा से एक पल के लिए तो अलग नहीं होता और मुझे सुनाई नहीं देता, क्यों? ऐसा क्या है मुझ में जो मुझे नहीं सुनाई देते आप, मुझे दिखाई नहीं देते? तो ठीक करो ना धनी जी, समर्पित कर दो, मैं जैसी हूं, मैं जो हूं, विकारों से ग्रस्त ये जीव मेरा है, पर मैं तेरी हूं पिया, मैं किसी और की नहीं हूं। मुझे निकाल लो इस माया में से, मुझे सुनाई दो, मुझे दिखाई दो आप। बहुत मीठा विरहा करना है सुंदर साथ जी। ऐसे लगता है जैसे विरहा ही पिया है, उस समय ऐसे लगता है जैसे ये विरहा में ही तू समाया हुआ है। धनी इतना सुंदर प्रोसेस तूने बनाया है मेरे लिए, मुझे तो पता ही नहीं था। वाणी में ज्ञान दृष्टि से जब हम इसको समझते हैं ना, उसके बाद जब वो एक्शन में आना शुरू होता है, that process is so beautiful कि लगता है कि यही मेरी आखिरी मंजिल है। जैसे धनी के लिए विरहा करना कोई छोटी चीज नहीं है। स्वामी जी तो कहते हैं उनसे ये भी ना बोलो कि तुम कब मिलोगे, बस तुम बोलो कि मैं तेरी हूं, तू मेरा है, समर्पण कर दो, स्वयं का काम करो, उसको उस पे छोड़ दो, कब मिलोगे क्यों मिलोगे। कहते हैं उन दोनों में से एक शाकुंडल आकर मुझे मिली, हिकड़ी मुझे मिली। उसकी जो दशा है वो आप अच्छी तरह से जानते हैं। सेवा में झोंक दिया उस हिकड़ी ने अपने आप को, इनमें से एक ने झोंक दिया स्वयं को। राजकाज संभालते थे, छोड़ा नहीं था, कभी नहीं बोला Prannath जी ने अपना राज्य छोड़ के आ जाओ सेवा में, नहीं, पर सेवा अष्ट पहर की सेवा में कितने प्रहर में छत्रसाल जी का नाम आया करता है सुंदर साथ जी। हमारे से ये छोटा सा ब्रह्मांड हमें लगता है हमें बिजी कर रखा है इसने। आज सारी मशीनें आ चुकी हैं, कौन खा रहा है हमारा समय? छत्रसाल जी का नहीं खा पाती थी ये माया, पूरा राज्य संभालना है, जिनको युद्ध भी लड़ने हैं, माया उनका समय नहीं चुरा पाती थी, पिया वाला हमारा कैसे चुरा लेती है? हम कितने बिजी हैं, हमें कहते हुए थोड़ी सी लज्जा आनी चाहिए कि आज भी मैंने Waani नहीं पढ़ी, मैं बहुत बिजी थी, मुझे समय नहीं मिला। क्या छत्रसाल जी से ज्यादा बिजी हो गए हैं हम? क्या संभालना है सुंदर साथ जी हमको? ये सखी हमें सिखा रही है, हंस रही है वहां पे बैठ के, परातम जिसकी हंस रही है वो सखी हमें सिखा रही है कि इतने युद्धों में फंसी हुई हूं मैं यहाँ पे, इसीलिए अमीरुल मोमिन का खिताब उनको मिला, पर माया मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाई, मेरा समय भी नहीं चुरा पाई। और अगर मैं युद्ध में भी होता था तो अंदर पिया की धड़कन मुझे सुनती रहती थी, क्योंकि मेरा मन पिया के चरणों में ही रहता था। Prannath जी के चरणों को समर्पित हो गए थे वो, तब चाहे युद्ध में जाएं चाहे महल में बैठे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता सुंदर साथ जी, सब एक समान हो जाता है। जिसके लिए सब तू हो जाता है ना, उसको पता ही नहीं लगता इस माया में बाहर चल क्या रहा है, मेरा शरीर तलवार उठा रहा है, मेरा तन तलवार उठा रहा है कि फूल उठा रहा है, उसको कुछ पता नहीं होता सुंदर साथ, बस वो होता चला जाता है। उसको पता ये होता है कि मेरे अंदर मैं अखंड आनंद में हूं, उसको और कुछ नहीं पता होता। और वो स्टेज इतनी सुंदर होती है कि उसमें से कोई बाहर नहीं निकाल सकता उसके बाद। आप माया चाहे भी कुछ भी करती रहे, फर्क ही नहीं पड़ रहा कोई, तो कैसे निकालेगी बाहर, नहीं चुरा पाएगी उस समय को जो पिया पे समर्पित कर दिया हुआ है। हम उनसे ज्यादा बिजी नहीं है, बहाने छोड़ दीजिए सुंदर साथ जी। आज चितवन में नहीं कल बैठेंगे, समय नहीं मिलता, थक जाते हैं। कितना बड़ा ब्रह्मांड दिया Rajji ने, अभी तो राजा महाराजा नहीं बना दिया, अब तो कहते बनाते भी नहीं है प्राइम मिनिस्टर सुंदर साथ को। ऐसा समय आ चुका है कि इनको वो दे दिया तो वैसे इनके पास बहाने होंगे, तेरे पास इसीलिए नहीं बैठती थी। किसी को इतना बिजी नहीं किया हुआ Rajji ने आज, पर ये हम, हम आलसी हैं सुंदर साथ जी। सारी सुविधाएं भी पिया ने दी हुई हैं, कैसी भी परिस्थितियां हो, नो कंप्लेंट्स एट ऑल। जो पिया तूने दिया है, जो डायरेक्टर साहब आपने किया वो परफेक्ट है बस।
कहते हैं उनकी हालत, हमारी हालत भी पिया जानते हैं, हर रूह की हालत अंदर बैठा है सुंदर साथ जी, कहीं दूर नहीं है। आऊं बैठिस हिनजे घर में, कहते हैं इन्हीं के घर में तो मैं बैठी हूँ। ओहो, कितना सुंदर सिंधी वाणी सुंदर साथ जी। मुझे तो ये लगता है कि अभी कितने महीने हुए हैं हमें सिंधी पढ़ते हुए, ये माया की एग्जाम्पल है। हमें ये लैंग्वेज नहीं आती है, हमें सिंधी नहीं आती, हम नहीं पढ़े हुए, हमें इनके अर्थ नहीं पता है, पर अभी कितने महीने हुए हैं एक एक चौपाई पढ़ते हुए सिंधी समझ में आने लग गई है, थोड़ी थोड़ी ही सही। तो क्या प्रेम के स्वरूप के साथ समय बिताएँगे? सिंधी के साथ पढ़ने में अभी समय बिताया है तो सिंधी हमें समझ में आने लग गई है। पिया के साथ बिताएँगे तो उनका प्रेम समझ में नहीं आएगा। पूरी वाणी के साथ समय बिताएँगे तो धनी का प्रेम हृदय में कैसे नहीं आएगा? जरूर आएगा। एक एक चौपाई अंदर उतरेगी, एक एक बिंदु अंदर उतर जाएगा सुंदर साथ जी, कोई नहीं अलग कर पाएगा। माया लाख जोर लगाएगी, पूरा दिन इस खुमारी में से निकाल नहीं पाएगी। समझ में नहीं आता कि कैसे हाथ हिले, कैसे घर के काम, बिजनेस के, कैसे सेवा के काम होते ही चले गए, होते ही चले गए, नए विचार आते चले गए। कई बार तो ऐसे होता है आते चले जाते हैं, लिखने का समय नहीं होता उनको कि क्या क्या आके चला गया, क्योंकि वो मस्ती, वो खुमारी बहुत सुंदर है, उसमें से निकलने का की इच्छा नहीं है। पर ब्रह्मांड बड़ा सुंदर चल रहा है, पहले से भी अच्छा चल रहा है, बिलीव मी करके देखिएगा सुंदर साथ जी एक बार। स्वामी जी ने कहा गृहस्थी में संन्यासी हो जाना, गृहस्थी में संन्यासी होकर देखिए, गृहस्थी में सन्यासिनी हो जाना इज द बेस्ट सेटिंग पिया जी को पाने के लिए। होकर देखिए एक बार कैसा आनंद आता है। कहते हैं आऊं बैठिस, मैं आकर बैठी हूँ हिनजे घर में, इन्हीं के हिकड़ी के घर में ही तो आकर बैठी हूँ, इन्हीं के घर में आकर बैठी हूँ। मुँह के रख्याई भली भत, मुझे भली भांत इन्होंने अच्छे से रखा हुआ है, वो भी आपका स्वरूप पहचान कर आरती उतारी है शाकुंडल सखी ने उनकी। पिया जी को पहचान कर पहली बार उनकी युगल स्वरूप की आरती यहाँ पे उतारी जाती है अमीरुल मोमिन के द्वारा। कहते हैं इनके घर में जो एक ही अभी मिली है, मैं दूसरे की बहुत कोशिश कर रही हूँ, धनी जब आपने लिखा तभी होगा, मैं इनके घर में आकर बैठी हूँ, मुझे कैसे रखा है इन्होंने भली भत। कितना सुंदर पिया जी ने लिखा है। सुंदर साथ जी बैठे तो वो हिंजे हमारे घर में भी हैं, हमारे दिल रूपी घर में आकर बैठे हैं। क्या हम भली भत उनको पहचान कर रखा है हमने? वहां आकर बैठ गए हैं वो तो। आऊं बैठे, हमारे भी अंदर आकर बैठे हुए हैं, पर हमारे लिए वो कह का, कह पाएंगे ये मुंह के रख्याई भली भत, मुझे इन्होंने भली भांत रखा है। दुनिया के गेस्ट्स के को कितनी भली भांति रखते हैं, उनको इम्प्रेस करने के लिए कितना कुछ करते हैं, अच्छा सा डिनर सेट भी हो, ये भी हो, ये भी हो, अच्छी चादरें भी निकालो भाई घर पे आ रहे हैं, अच्छे पकवान बनेंगे, स्पेशल डायरेक्शंस दी जाएंगी, सफाइयां अच्छे से होंगी, गेस्ट्स आने वाले हैं। और ये सुंदर साथ जी, पिया जी गेस्ट नहीं है, वो मेरा अपना, सबसे अपना है। क्या किया उन्होंने, हमने क्या किया, भली भांति से रखा है उनको, कभी देखा ही नहीं जाके तू बैठा भी हुआ है कि नहीं, कभी दिल के उस कमरे में झांका ही नहीं जाके हमने। इसीलिए चितवन में बैठना है कि उस कमरे में भी झांक आइए, उस मंदिर में, हृदय मंदिर में, उसको भी झांक लीजिए, कहाँ वो प्रकाश का पुंज बैठ गया। उसका भी दर्द हो अंदर कि इतने साल से उस मंदिर में तू बैठा है, मेरे हृदय रूपी मंदिर में, बाहर के मंदिरों में जा जा मैं बंदगी कर आई, पर अपने दिल में झांक के कभी मैंने देखा ही नहीं। के आई सबे बंदगी जानी तो ही जी निस्बत, कहते हैं आपसे निस्बत जान के, आपका स्वरूप मुझे मान के मेरी बंदगी कर रहे हैं, मेरी सेवा, मेरी भक्ति कर रही है ये शाकुण्डल सखी, आपका स्वरूप मान के। आज मुझे बहुत शर्म आ रही है ये पढ़ के। मुँह के रख्याई भली भत, परम धाम में जाके ये बात तो होगी, तेरे दिल में मैं इतने सौ साल बैठा रहा, तू एक बार भी देखने नहीं आई मुझे, एक बार भी जो तू मुझे मिलने नहीं आई, तेरे ही दिल में कहीं दूर भी नहीं बैठा था, तो ये भी नहीं कह सकती कि इतना डिस्टेंस ट्रेवल करके आना पड़ता, मैं कैसे आती, मेरे घर की परिस्थितियां ही ऐसी थी, मैं तो तेरे ही दिल में घर करके बैठा था, तूने झांका ही नहीं एक बार भी। कितने शर्म की बात है ये मेरे लिए। एक हिन जे दिल में, कहते हैं दृढ़ाव वडो डिठम, हमारी शाकुण्डल सखी की कितनी महिमा इसमें गाई गई है। कहते हैं जो दृढ़ाव मैंने बड़ा वड्डो बड़ा मैंने जो देखा, डिठम होता है देखना, जो मैंने इनके हृदय में दृढ़ता देखी बड़ी, हिक इन हिन जे दिल में, एक छत्रसाल जी के दिल में, एक शाकुंडल सखी के दिल में जो मैंने दृढ़ाव इतना बड़ा देखा, हाणे माधा हथ तो ही जे। तो कहते हैं मैंने इनके दिल में दृढ़ निश्चय है प्रियतम छत्रसाल जी के हृदय में मैंने जागनी के लिए बहुत दृढ़ निश्चय देखा। हाणे माधा हथ तो ही जे, मैंने तो देखा है कि जागनी के लिए है, पर बाकी तो आपके हाथ में। कितना सुंदर समर्पण इंद्रावती सखी कर देती हैं, बहुत सुंदर कि मैंने देखा है पर हाथ में तेरे ही है पिया सब कुछ। पण हितरो पेरो केयो पिरम, कहते हैं इतना तो मैंने पहले कर दिया कि इनमें दृढ़ाव आ गया, पर अब सब आपके हाथ में कि छठा दिन इन्हीं से शुरू होगा, क्या होगा, कैसी ये जागनी आगे बढ़ाएँगे, सब तेरे हाथ में है पिया। इतना तो पहले मैंने कर दिया, वो भी पिया, पिया के लिए ही मैं है, उन, वो तो समर्पित हैं। ये आपके हाथ हमारे लिए कहती हैं वो, उनमें तू और मैं है ही नहीं। हम हमें सिखाने के लिए अगर मैंने ही लिखती रहेंगी तो पहले ही यहाँ सुंदर साथ कितनी मैं लेकर बैठे हैं, बोले महामती जी मैंने लिख रही, मैंने किया तो हम भी मैं ही करेंगे। नहीं, महामती जी के मैं और तू में कोई फर्क ही नहीं है, क्योंकि वो एकाकार हो चुकी हैं, हम नहीं हुए हैं। बार बार बीच में ये कह देती हैं जैसे तू नचाएगा, वो मैं भी कहती तो सुंदर साथ जी एक ही बात होती, क्योंकि दोनों में कोई डिफरेंस नहीं बचा। हमारे लिए लिख रही हैं क्योंकि हमें तू ही तू ही करना है अभी, हमारी स्टेज अभी वो मैं परातम की मैं हमारे में नहीं आई है अभी, पिया की मैं हमारे में नहीं आई है, हमें तू ही तू ही की स्टेज से निकलना पड़ेगा। पर छत्रसाल जी के लिए कितनी सुंदर बातें श्री बीतक साहब में शुरू भी हो चुकी हैं अभी से। दृढ़ाव, उनकी विशेषण देखिए सुंदर साथ जी, उनके जैसे ही दृढ़ विशेषण, क्योंकि राजकाज संभालते हुए, बाद में सुंदर साथ का सारा खर्च संभालते हुए, घुम्मट जी बंगला जी सब बनवाया, सब किया उन्होंने, पर फिर भी सेवा में कभी पीछे नहीं। हाथ से तन से भी वो राजा सेवा कर रहा है, शायद उसने अपने राजमहल में आज तक कुछ ना उठाया हो, पर आके अष्ट पहर की सेवा में पूरा पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हमने घर में सफाइयाँ नहीं की कभी, आश्रम जाके हाथ भी नहीं लगाते हम, हमें आदत नहीं है, हम नहीं झुक सकते।
ये फर्क होता है सुंदर साथ, ये सिखा रहे हैं हमें छत्रसाल जी। राजमहल में एक तिनका उठा के ना देखा उन्होंने, पर वहाँ अष्ट पहर की सेवा में झोंक रहे हैं स्वयं को। हमारे घर में होंगे नौकर चाकर, पर आश्रम में हम वो नहीं जाते हैं जो हम घर में होते हैं। छोड़ के जानी है अपनी मैं सुंदर साथ जी। मंदिर जाना है, आश्रम जाना है, कुछ तो छोड़ के जाएँ। ऐसे सेवा कीजिए वहाँ पर जाकर कि सब कहें कि वाह सुंदर साथ जी, घर में इतने नौकर चाकर होते हुए भी देखो कैसी सेवा कर रहे हैं। Sikh भाइयों से ये बातें सीखनी पड़ेंगी सुंदर साथ जी। बड़े बड़े अधिकारी लगे हुए हैं, पर वहाँ जूतों की सेवा कर रहे होते हैं, जूते साफ करने की। नम्रता झलकती है उसमें। हमें सीखना है अपने महाराजा छत्रसाल जी से, कैसी नम्रता की प्रतिमूर्ति हमें बनना चाहिए, कैसी सेवा में होम कर देना चाहिए स्वयं को, कैसी पहचान Prannath जी की करनी चाहिए। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। ऐसे लगता है कभी-कभी सतगुरु का आशीर्वाद कहने वाला उठ के गया, सतगुरु का आशीर्वाद बोला और उसके बाद गया और बोलता है जयकारा तू लगा, ले ले सबकी महिमा अपने ऊपर ले ले, सब कहेंगे तूने बहुत अच्छा किया, मैंने कुछ नहीं किया सुंदर साथ जी, सारा कुछ धनी करते हैं। मेरे सतगुरु का हाथ जो है ना, उसने बहुत कुछ बदल के रख दिया। प्रणाम करना है तो मेरे सतगुरु को कीजिएगा, श्री Rajji को, आवेश स्वरूप को, मूल स्वरूप को कीजिएगा। मैं इस लायक नहीं हूँ, मैं गुनाह की भागीदार हो जाऊँ। प्रणाम जी आप सबके चरणों में।